Hello guys, welcome to Azilite YouTube channel. Azilite YouTube channel में आपका स्वागत है। और गाइस, वीडियो में हम स्टार्ट करने से पहले अब आपको बता दूं कि please subscribe this channel and share it channel, ठीक है। uh, इसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि अगर आप शेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो स्टडी कर सकेंगे, ठीक है, उनका भी फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी exercise number two of your subject verb agreement. तो गाइज़ आपको पता है कि हमने पिछली क्लास में एक एक्सरसाइज कर चुके हैं, अब हम आज सेकंड एक्सरसाइज करने जा रहे हैं इसकी। तो देखिए इस जो एक्सरसाइज है आपके पास, इस इस एक्सरसाइज में कुछ एडवांस लेवल के क्वेश्चंस लिए गए हैं, ठीक है। आपको क्लास में करवाया गए थे जो एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस करवाए गए थे वो क्वेश्चंस और इन क्वेश्चंस में थोड़ा डिफरेंस हो जाएगा, ठीक है, लेवल थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर एरर्स की फॉर्म में इस क्वेश्चंस को बताऊंगा, लेकिन आपको ये फ़ायदा होगा एरर्स की फॉर्म में पढ़ के आपको ये क्वेश्चन को आप हर तरीके से अटैम्प्ट कर सकेंगे, ठीक है, क्योंकि एरर्स एरर्स के क्वेश्चंस करने से ही आपका इंग्लिश में दिमाग चलना स्टार्ट होगा, तभी आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए गाइज हम स्टार्ट करते हैं आज अपनी पहली एग्जाम्पल से। तो देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, subject verb agreement exercise. First example is your I am certain that none of these two books is useful to the students of eighth standard. So guys, uh, अब देखिए यहाँ पर आपको पता है कि I am certain that ये एक अलग, I am certain एक अलग सेंटेंस बन जाएगा आपके पास। दैट आपके पास, uh, ठीक है, दैट लगा हुआ है मीन्स आपके पास रिलेटिव प्रोनाउन एक तरीके से बोल सकते हो आप। नन है यहाँ पे, देखिए नन मैंने आपको क्लास में बताया था नन, तो नन के बाद ऑफ लगा है और यहाँ पे लगा है these two books, ठीक है। तो गाइस देखिए these two books की बात हो रही है, देखो दो किताबों की बात हो रही है सिर्फ। अब अब जब भी हम दो किताबों के बीच में चॉइस की बात करेंगे तो हम कभी भी नन का यूज़ नहीं करते, we always use neither, we always use neither. So guys आपने यहाँ पे क्या चीज़ ठीक करनी है, सिर्फ आपको क्या पता होना चाहिए यहाँ पे क्या आएगा, नाइदर आएगा गाइज, क्योंकि टू बुक्स की बात हो रही थी ना, तो टू बुक्स के लिए कभी भी नन का यूज़ नहीं करते, टू बुक्स के लिए हम हमेशा क्या करते हैं, सिर्फ नाइदर का यूज़ करते हैं, और यहाँ पर आपका neither is the correct answer, ठीक है गाइस। अब देखिए नाइदर के अकॉर्डिंग लगने वाली वर्ब भी क्या लग गई यहाँ पे, इज़ लग गई, क्योंकि मैंने बताया था कि आप लाइव इससे पहले यूट्यूब पे मेरी एक इन्हीं से रिलेटेड, इन केसेस से रिलेटेड एक लाइव वीडियो भी है, वहाँ पे जाके इनके स्ट्रक्चर्स को समझ सकते हैं और फिर इसके बाद ये सब्जेक्ट verb agreement की एक्सरसाइज को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो नाइदर के अकॉर्डिंग is आ गया है और यहाँ पे टू बुक्स अब आपके पास बिल्कुल सही हो गया। चलिए next question, fear is one of those emotions which frequently roots us to the to inaction. तो देखिए अब यहाँ पे गाइस एक बात याद रखना, अब यहाँ पे फियर दे रखा है और is one of those emotions. तो गाइस एक छोटी सी मिस्टेक क्लास में शायद जल्दी जल्दी में हो गई थी, उसको करेक्ट कर लीजिएगा। मिस्टेक ये थी कि यहाँ पर जो विच जो था वो मैंने बताया था एक रिलेटिव प्रोनाउन होता है आपके पास। तो याद रखना वन प्लस ऑफ प्लस वाले केस में ये जो केस है इसमें क्या है, जो इमोशंस हो गए, यानी कि ये आपका क्या है, एक एंटीसीडेंट है, क्यों ये रिलेटिव प्रोनाउन से बिल्कुल पहले लगा होता है। तो जो भी रिलेटिव प्रोनाउन से पहला वाला वर्ड लगा होगा वो वन ऑफ those वाला केस होगा, चाहे चाहे आपके पास सिंपल सिंपल अगर मैं बात कर दूँ, अगर मैं इसको यहाँ से इसको काट कट कर दूँ, इसको फियर इस वन को काट काट कर कट कर दूँ और ऑफ को भी कट कर दूँ, तो those emotions भी अगर ऐसे लिखा होगा तो आपने हमेशा रिलेटिव प्रोनाउन से आगे वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही वर्ब लगानी है। ठीक है गाइस, इतना आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, रिलेटिव प्रोनाउन से पहले वाले इस वर्ड के अकॉर्डिंग हमेशा वर्ब लगानी है। तो इमोशंस ज़्यादा हैं तो ज़्यादा के अकॉर्डिंग इसकी जो वर्ब लगी है वो क्या लगी है, रूट्स। बट हमें पता है कि हमें क्या लगाना है, यहाँ पे रूट लगाना है। क्यों? क्योंकि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, प्लूरल है तो प्लूरल के लिए सिर्फ we one लगता है, एस और एस लगाने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो गाइस मे बी क्लास में शायद लास्ट में जल्दी जल्दी में ये थोड़ी सी छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, उसको प्लीज़ करेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, बाकी कल हम दोबारा से इस स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर इमोशंस को लेकर चलना है, लेकिन सिर्फ एक केस जो आपका था, जो एक केस आपका था जिसमें हम ओनली वाले केस की बात करते हैं, जिसमें ओनली वन ऑफ those करके हम लिखते हैं। ठीक है guys, only one of those, वहाँ पर आपने फिर वहाँ पर लेकिन क्या करना है, आपने ओनली के अकॉर्डिंग सिर्फ we one plus S और ई एस आपने लगाना है। ठीक है, सिर्फ ओनली वाले केस में ऐसा होगा, बाकी सभी केसेस में रिलेटिव प्रोनाउन से आगे वाले वर्ड के अकॉर्डिंग ही आपकी वर्ब लगती है। ठीक है गाइस, अब चलते हैं हम नेक्स्ट अगले केस पे। आगे आपके पास केस है, you are one of those luckiest man who attained name and fame not by labour but by chance. तो देखिए you are one of, मैंने कहा वन फिर ऑफ फिर those luckiest man. Guys one मतलब कि चॉइस की बात कर रहे हैं हम, तो एक पर्सन से चॉइस थोड़ी ना होगी, चॉइस तो ज़्यादा पर्सन से होगी, तो क्या आएगा यहाँ पे, मैन आएगा। तो इसका right answer is man. Next देखिए, each of the students whom I have chosen to take part in the cultural programmes to be performed in the city all are up to the mark. तो गाइज ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंस है। देखिए ईच ऑफ द स्टूडेंट्स की बात हो रही है, अब each plus of plus subject plural होना चाहिए, बताया है क्लास में, तो ये क्या है, सब्जेक्ट प्लूरल है, मतलब ये तो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ईच के अकॉर्डिंग लगने वाली वर्ब सिंगुलर होनी चाहिए। तो गाइस देखिए ये सारा का सारा whom I have chosen to take part in the cultural programmes to be performed in the city, यहाँ से लेकर होम से लेकर सिटी तक ये सारा का सारा क्या है, एक क्वालिफायर की तरह काम कर रहा है गाइज। क्वालिफायर जो क्वालिफाई कर रहा है इस ईच ऑफ द स्टूडेंट्स को, ठीक है, ये पूरा सेंटेंस है, ये एक पूरा सेंटेंस यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो इसको क्वालिफाई कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ईच ऑफ द स्टूडेंट्स मतलब कि आगे बोला whom I have chosen to take part in the cultural programmes, मतलब उनमें से एक स्टूडेंट, ईच का मतलब एक स्टूडेंट जिसको हम, जिसको मैंने क्या किया, चूज किया कल्चरल प्रोग्राम्स में परफॉर्म करने के लिए, All are up to the mark, उनमें से सभी के सभी क्या थे? अप टू द मार्क। लेकिन यहाँ पे वर्ब जो छिपी है ईच की वो तो आर छिपी है गाइस, ये तो सारा क्वालिफायर है। तो जो वर्ब छिपी है वो कहाँ छिपी है आपके पास? ये इस, इस पोर्शन में, ठीक है, समझ आ रहा है आपको? ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, देखिए ध्यान से क्या बोल रहा है मैंने। मैंने कहा कि जो ईच है आपके पास, इसकी जो वर्ब है वो यहाँ आर में छिपी है। क्यों? क्योंकि ये सारा का सारा क्या है, एक क्वालिफायर का काम कर रहा है, that whom I have chosen to take part in the cultural programs to be performed in the city. तो ईच के अकॉर्डिंग जो वर्ब लगेगी यहाँ पर क्या लग जाएगी, वो लग जाएगी is. So your verb will be is. आपकी जो वर्ब होगी वो क्या होगी गाइज, यहाँ पर is verb होगी, ना कि आर। ठीक है गाइज, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख लेना, इसको नहीं समझ आएगा वो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। नेक्स्ट है fifth question, not only the doctor but also the nurses of this nursing home. तो देखिए not only और बट ऑल्सो कंजंक्शन का पेयर बन गया, doctor subject number one, nurses subject number two. तो इस केस में आपके पास पास वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही वर्ब लगती है। तो पास वाला सब्जेक्ट कौन सा है? नर्सेस। तो नर्सेस के अकॉर्डिंग आपकी जो वर्ब है वो क्या लगेगी यहाँ पे, नर्सेस के अकॉर्डिंग वर्ब आपकी लग जाएगी आर। ठीक है गाइस, नर्सेस के अकॉर्डिंग जो आपकी वर्ब लगेगी वो क्या लगेगी यहाँ पे, आर वर्ब आपकी यहाँ पे लग जाएगी। ठीक है गाइस, I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखिए वन ऑफ, यानी कि one plus of developing countries, subject plural आ गया वन के बाद, और यहाँ पर क्या लगेगा, इज हो जाएगा, क्योंकि वन के अकॉर्डिंग हमेशा वर्ब क्या आती है, सिंगुलर वर्ब आती है। वन के अकॉर्डिंग हमेशा जो वर्ब आएगी वो क्या आएगी आपके पास, सिंगुलर वर्ब। ठीक है गाइज, तो वन प्लस सब्जेक्ट प्लूरल, तो प्लूरल सब्जेक्ट्स मतलब ज़्यादा कंट्रीज आ गई हैं यहाँ पे, और वन के अकॉर्डिंग क्या लग जाएगा, इज लग जाएगा। तो ये आपका राइट सेंटेंस है, यहाँ पर क्या आएगा, इज आएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें एच कैपिटल कर लीजिएगा, have either of the two candidates been selected for the, अब देखिए ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंस है, क्वेश्चन मार्क लगा है, मतलब इंटेरोगेटिव में सेंटेंस ये लिखा गया है। तो देखिए हैव जो है उसके बाद लगा है either of the two candidates, तो ये तो बिल्कुल सही है, आइदर के बाद टू कैंडिडेट्स की चॉइस है, तो मैंने बताया था कि ये तो बिल्कुल सही है। बट यहाँ पे बीन लगा है और इसकी जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब वो कहाँ चलेगी, आगे चलेगी। अब have helping verb आगे जा चुकी है, लेकिन मुझे पता है कि आइदर के साथ हमेशा कौन सी वर्ब आती है, सिंगुलर हैज़ आता है। ये मैंने आपको बताया है, वर्ब, वर्ब कौन सी आती है, सिंगुलर वर्ब हैज़ आती है। तो यहाँ पर हैव की जगह क्या हो जाएगा गाइज, हैज़ हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा has either of the two candidates been selected for the post of branch manager in the Punjab National Bank. तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। बस इसमें कॉम्प्लिकेशन ये थी कि क्वेश्चनिंग में इंटेरोगेटिव में सेंटेंस बनाकर आपको जो हैव था वो आगे दे दिया गया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, none of the five players. अब देखिए नन लगा है और फाइव प्लेयर्स, बिल्कुल सही, कोई गलती नहीं है। और यहाँ लगा है हु और यहाँ लगा है हैव। ठीक है, been given a chance to join this team play confidently. तो देखिए गाइज यहाँ पर क्या है आपके पास, फाइव प्लेयर्स ठीक है? फाइव प्लेयर्स जो है, आप अपने नन को नहीं देखना, ठीक है? आपने क्या देखना है, जो हु के आगे रिलेटिव प्रोनाउन है, इसको देखना है। फाइव प्लेयर्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर ज़्यादा लोग हैं। एंटीसीडेंट क्या हो जाएगा? फाइव प्लेयर्स क्या है आपका यहाँ पे एक एंटीसीडेंट है। तो एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आपकी वर्ब क्या हो जाएगी यहाँ पे? प्लूरल। तो ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है, इस सेंटेंस में कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। नेक्स्ट देखिए मैथमेटिक्स uh, is आएगा आर नहीं आएगा। मैथमेटिक्स एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट है तो एक सब्जेक्ट की बात करेंगे तो हमेशा सिंगुलर वर्ब is लेगा, मैथमेटिक्स कभी अपने साथ आर नहीं लेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए outside the hotel was parked two red cars. अब गाइस कई बार क्या होता है कि कुछ आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं और जो वर्ब होती है वो क्या होता है, सेंटेंस में कई बार वर्ब जो है वो पहले आ जाती है और उसका जो सब्जेक्ट होता है वो बाद में होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, outside the hotel was parked two red cars. तो देखिए टू रेड कार्स यहाँ पे सब्जेक्ट है और इसकी वर्ब जो है वो इससे पीछे लगी है, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन उसने कर दिया है, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। ये देखिए ये जो है ये होटल की वर्ब नहीं है, ये रेड कार्स की वर्ब है, क्योंकि आप यही बोलोगे ना होटल के बाहर दो रेड कार पार्कड थी, तो दो रेड कार कार्स पार्कड थी ना, होटल में होटल का कोई रिलेशन नहीं है, तो यहाँ पे मतलब वॉज नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा गाइस, यहाँ पे आपका आएगा were. So your right answer is were, ठीक है। तो कुछ केसेस में आपने ध्यान रखना है, कुछ केसेस में सब्जेक्ट जो है वो पीछे दिया और उसकी वर्ब आगे दे रखी होती है। तो I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे। देखिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या है आपके पास गाइस, नेक्स्ट सेंटेंस में देखिए a body of volunteers have been organised. देखिए गाइस कुछ आपके पास यहाँ पे बॉडी लिखा है, ठीक है। अब देखिए बॉडी जो है, ठीक है, या फिर हम बात करें कमेटी की, ठीक है, या हम बात करें ज्यूरी की, या हम बात करें किसी टीम की, तो ये सारे के सारे बेसिकली आपके पास क्या होते हैं, कलेक्टिव नाउन्स होते हैं गाइस। क्या होते हैं, कलेक्टिव नाउन्स। याद रखिएगा कलेक्टिव नाउन्स हमेशा वर्ब कैसी लेते हैं, सिंगुलर वर्ब लेते हैं गाइस। कलेक्टिव नाउन्स हमेशा ही सिंगुलर वर्ब अपने साथ लेकर चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे बॉडी था तो बॉडी के साथ हैव नहीं आएगा, बॉडी के साथ क्या आएगा, ठीक है, बॉडी के साथ हैव नहीं आएगा, बॉडी के साथ क्या आ जाएगा गाइस, यहाँ पे हैज़ आएगा। इसको करेक्ट कर लीजिए, बॉडी के साथ क्या आ जाएगा आपके पास, हैज़ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऑफ के पहला वाला सब्जेक्ट बॉडी है तो बॉडी के अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी, ना कि वॉलंटियर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है गाइज। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, just outside the hotel is two bars. देखिए फिर से वही बात है, आउट होटल के बाहर, ठीक है, टू बार्स, तो बार्स तो दो हैं, तो ये जो इज वर्ब है वो होटल के अकॉर्डिंग नहीं लगी, वो तो बोल रहा है होटल के बाहर दो बार्स हैं, तो दो बार्स हैं मतलब बार्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे इज नहीं आएगा, क्या आएगा, आर आएगा गाइस, ठीक है। बार्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या आएगा, आर आएगा। टू बार्स के according we will use are here in the sentence.
I hope आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इसने क्या कहा, बोलता है just outside the hotel, hotel के बिल्कुल बाहर दो बार्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल है एज वेल एज क्राउड, और जो क्राउड है वो भी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। तो गाइस यहाँ पर जो टू बार्स है वो ज़्यादा हैं और उसकी वर्ब जो है वो इज़ नहीं होगी, वो होगी आर, ठीक है। तो यहाँ पर होटल के अकॉर्डिंग ये वर्ब नहीं है, ये वर्ब जो है वो टू बार्स के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, neither you nor I am willing to do it. Neither और नॉर वाला केस का पेयर बन रहा है। मैंने कहा था कि सब्जेक्ट वन और सब्जेक्ट टू दे रखा है, देखिए यू और आई, तो आपको जो वर्ब लगानी है जो कि यहाँ पे एम है वो आपको पास वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगानी है। तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा आपका, क्योंकि पास वाली आई सब्जेक्ट है तो वर्ब भी क्या आएगी उसके अकॉर्डिंग एम वर्ब आपकी आएगी। तो गाइज ये आपने याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, one of them, one of them बिल्कुल सही है, ज़्यादा लोगों के आगे ज़्यादा लोगों के लिए देम लगा है तो सब्जेक्ट प्लूरल है आपका और वन बिल्कुल सही है, लेकिन हम एक की चॉइस कर रहे हैं तो यानी कि हैव नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा आपके पास, you will write has here, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, हैज़ लिखोगे। आगे देखिए, two miles beyond that pasture was seen hundreds of cattles including some lambs. Two miles beyond that pasture, तो ये एक अलग सेंटेंस है आपके पास, यहाँ पे लगा है वॉज। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये वॉज किसके लिए लगा है, ये टू माइल्स के लिए लगा है या हंड्रेड्स ऑफ कैटल्स के लिए लगा है। So there is a lot of confusion in this sentence. तो देखिए, two miles beyond that pasture, ठीक है, तो दो माइल्स, उस पास्चर के दो माइल्स पीछे, ठीक है, beyond was seen hundreds of cattle, तो was seen hundreds of cattle, तो हंड्रेड्स ऑफ कैटल क्या देखी गई, तो हंड्रेड्स ऑफ कैटल देखी गई, तो यानी कि हंड्रेड्स ऑफ कैटल तो ज़्यादा है, तो क्या होगा वॉज की जगह वर हो जाएगा गाइस, वॉज की जगह क्या हो जाएगा आपका were. So this is your right answer of this sentence, ठीक है। Two miles beyond that pasture नहीं, इसके अकॉर्डिंग वर्ब नहीं है, ये वर्ब जो है वो हंड्रेड्स ऑफ कैटल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर लगाई गई है आपके पास सेंटेंस में। तो गाइस किसी को अगर कोई भी कंफ्यूजन है वो प्लीज़ यूट्यूब पे कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए जितना ज़्यादा हो सके। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहे हैं हमारे सब्जेक्ट verb agreement से रिलेटेड। अब मैं आपको कुछ चीज़ें बताने जा रहा हूँ, तो उसको नोट डाउन कर लीजिएगा प्लीज़, क्योंकि I think class में जल्दी जल्दी में लास्ट में कुछ एक छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, उसको करेक्ट कर लीजिएगा गाइस सभी के सभी, ठीक है। तो देखिए छोटी सी मिस्टेक हुई क्या थी कि uh, जैसे कि uh, मैंने आपको एक सेंटेंस, एक स्ट्रक्चर बताया था कि जब हमारे पास एंटीसीडेंट होता है, ठीक है, जब एंटीसीडेंट होता है और उसके साथ रिलेटिव प्रोनाउन होता है तो वर्ब हमेशा एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग लगती है, ठीक है गाइस, ये एरो लगा दिया मैंने, ठीक है। तो एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग वर्ब लगती है। एक मैंने बताया था one plus of plus subject plural, ठीक है, सब्जेक्ट प्लूरल, तो यहाँ पर प्लस यहाँ पर एक रिलेटिव प्रोनाउन और इसके आगे लगने वाली जो वर्ब होगी, तो गाइज यहाँ पर याद रखना वन के अकॉर्डिंग वर्ब नहीं लगेगी, क्लास में शायद मिस्टेक हो गई थी, वन के अकॉर्डिंग वर्ब नहीं लगेगी, वर्ब लगेगी इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, वर्ब लगेगी इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो कि आपका एक एंटीसीडेंट भी है गाइज। क्या है? एक एंटीसीडेंट भी होगा, ठीक है ना। ये एंटीसीडेंट भी है, रिलेटिव प्रोनाउन से पहला है ना, तो सब्जेक्ट भी है और एक एंटीसीडेंट, तो इस एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग वो वर्ब लगनी है, इन इसके अकॉर्डिंग वर्ब नहीं लगेगी, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग वर्ब नहीं लगेगी, चाहे यहाँ पे Ram is one of the क्यों ना लिखा हो, ठीक है, आपने इसको नहीं देखना, आपने सिर्फ इस रिलेटिव प्रोनाउन का जो आगे वाला सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आपने वर्ब को प्लेस करना है। उसके बाद थर्ड केस हमारे पास आता है, अगर मैंने बताया था only plus one plus of plus और एंटीसीडेंट होगा, या फिर आप इसको बोल सकते हो प्लूरल सब्जेक्ट होगा जो आपके पास, ठीक है, प्लूरल सब्जेक्ट होगा। तो यहाँ पर आपने सीधा क्या करना है, ओनली के अकॉर्डिंग क्या लगा देनी है, सिंगुलर वर्ब लगा देनी है, सिंगुलर वर्ब आपने लगा देनी। तो बस एक छोटी सी मिस्टेक थी इस वाले स्ट्रक्चर में, बाकी सारा सही था गाइस, तो फिक्र करने की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो बस इस वाले केस में थोड़ी सी मिस्टेक थी, बाकी आपका सारा सही था। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट प्लूरल था उसके अकॉर्डिंग आपने वर्ब जो है वो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग लगानी है, और यहाँ पे सिर्फ ओनली के अकॉर्डिंग सिंगुलर वर्ब लगानी है। अगर किसी को नहीं समझ आ रहा है तो वीडियो को दोबारा रिपीट करके देखिए, ठीक है गाइस। तो हमारी आज की एक्सरसाइज यहीं पे ख़त्म होती है। सो गाइस प्लीज़ अपने साथ और फ्रेंड्स को जोड़िए और उनको भी ये वीडियो फॉरवर्ड कीजिए, बहुत हेल्पफुल होगी उनके लिए, ठीक है guys. So thank you so much. आज का लेक्चर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है।